Hello my dear students, welcome to discussion part 2। अभी जो सेवन जून को आपका एग्जाम होता है नेट का, उसका सेकंड पार्ट है। अभी फर्स्ट पार्ट में हमने सिक्स क्वेश्चन डिस्कस किए थे, आज नेक्स्ट पार्ट। बेटा लास्ट क्लास में जो भी किया था हमने अलजेब्रा एनालिसिस, मतलब रियल एनालिसिस किया था, एक क्वेश्चन ग्रुप थ्योरी से किया था और दो तीन क्वेश्चन हमने लीनियर अलजेब्रा से किए थे। आज ग्रुप थ्योरी है, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस है, यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस है और एक रियल एनालिसिस का क्वेश्चन भी है। आइए, बड़ा मजा आएगा। Yes. Let Sn be the group of permutations of n symbols and let del is equal to a comma a. जैसे r square में लाइन होती है y is equal to x, वैसे ये del डायगोनल वाला आपके लिए है। अच्छा, अब वो क्या पूछ रहे हैं भाई? पहला part, the map f from Sn cross Sn to Sn given by f A B is equal to A B. देखो इसको प्रोडक्ट ना समझो, ये जिस सेट में जा रहा है एस एन में, उसी का क्लोजर वगैरह उसी का लगेगा ना, उसके रिस्पेक्ट में लगेगा। अब आप सबको पता है एस एन जो परम्यूटेशन ग्रुप होता है उसमें composition as an operation composition लिया जाता है। तो ये ए परम्यूटेशन है, बी परम्यूटेशन है, तो ये ए बी का मतलब ए ओ बी कॉम्पोजिशन वाला, ध्यान रखिएगा इसका। तो आइए ज़रा एग्जामिन करते हैं कि ये ग्रुप होमोमॉर्फिज्म बनेगा या नहीं बनेगा। फर्स्ट पार्ट बहुत आसान है, आराम से हो जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा, ग्रुप होमो में कंडीशन होती है f of first second is equal to f of first along with f of second, you know accordingly operation के हिसाब से। तो मेरे बेटा अगर मैं यहाँ ले लूँ अल्फा बीटा और दूसरा एलिमेंट ले लूँ मैं गामा डेल्टा, गामा डेल्टा, तो ये क्वांटिटी इस क्वांटिटी के बराबर आनी चाहिए, तभी तो जाके होमोमॉर्फिज्म कहलाएगा वो। तो जरा देखें दोनों क्वांटिटीज बराबर हैं या नहीं है। पहले ऊपर वाला देखते हैं। हाँ जी, f of alpha beta along with gamma delta, this is naturally equal to component wise multiply कर दीजिए, f of alpha gamma beta delta. And remember जैसे मैंने बताया था, because ये सारी परम्यूटेशंस हैं, तो अल्फा गामा का मतलब alpha composition gamma. Okay, now what is f of first comma second, जैसे कि मैपिंग दिया हुआ है मेरे बेटा, this is alpha gamma beta delta. अगर बच्चे ने ठीक से पढ़ा है तो वो इसको ऐसे ही लिखेगा, alpha O gamma O beta O delta. Okay, अब जरा देखा जाए ये नीचे वाली क्वांटिटी क्या आ रही है मेरे बेटा, दिस इज आएगा alpha beta and this is gamma delta. Again composition wise लिखेंगे तो this is alpha O beta O gamma O delta. Just wait for a second. अब आप बताइए, अगर आपने थोड़ा सा भी परम्यूटेशन ठीक से कभी पढ़ा है तो बेटा ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी तो बराबर तभी आएगी ना जब ये परम्यूटेशन आपस में कम्यूट करेंगी। आप सबको पता है S N non abelian group होता है तो उसकी परम्यूटेशंस तो इन जनरल आपस में कम्यूट नहीं करती, थोड़े बहुत कर, कर जाएंगी, मैक्सिमम टाइम्स नहीं करेंगी। तो ये इक्वल हो पाना इन जनरल पॉसिबल नहीं लग रहा है, यानी इसके होमोमॉर्फिज्म होने में गया, शंका थी और अब कंफर्म भी हो गया कि नहीं है, पहला गलत है मेरे बेटा। अब आते हैं second part, third part and fourth part. Second and third एक जैसे ही हैं, इसमें सब ग्रुप एग्जामिन करना है और इसमें नॉर्मल सब ग्रुप एग्जामिन करना है। पहले सब ग्रुप करते हैं। सब ग्रुप के लिए आप वन स्टेप टेस्ट भी कर सकते हो, आप टू स्टेप टेस्ट भी कर सकते हो। What is one step test? अगर एच सब ग्रुप है तो ए कॉमा बी अगर एच में है तो ए बी इनवर्स भी एच में होना चाहिए। टू स्टेप में क्या होता है, क्लोजर एंड इनवर्स कर दीजिए, देखिए आराम से हो जाएगा, बहुत आराम से। तो हम सेकेंड पार्ट करने जा रहे हैं, सब ग्रुप। यस, डेल सब ग्रुप है या नहीं है। इसमें दो एलिमेंट्स ले लो, मान लो थोड़ी देर के लिए कि A A and B B ये आपका डेल में है, ये पहला एलिमेंट हो गया, ये दूसरा एलिमेंट हो गया, तो वन स्टेप टेस्ट लगाएंगे ए बी इनवर्स करके। So therefore what is A comma A along with B comma B whole inverse, ये कॉमा है बेटा यहाँ पे, तो अगर आपने, अ, E D P I D P ढंग से पढ़ा है तो आपको पता है कि कंपोनेंट वाइज इनवर्स लगता है। सो दिस इज बेटा B inverse comma B inverse which is same as A B inverse comma A B inverse. हाँ जी, is it a member of del? A member of del should have the two components equal. तो भैया इसका ये पहला कंपोनेंट दूसरा कंपोनेंट तो बराबर है, तो ये तो डेल का मेंबर हो गया, बहुत बढ़िया। तो दो एलिमेंट्स अगर इसमें तो ए बी इनवर्स करके I think one step test लगा के आपका काम हो गया। अब बताओ ऐसे क्वेश्चन भी बच्चा छोड़ के आएगा, that simply means उसने कभी ग्रुप थ्योरी को ठीक से पढ़ा ही नहीं है, मॉडर्न मैथमेटिक्स उसने ठीक से पढ़ा ही नहीं है, लॉजिक है ही नहीं उसके पास, बस एग्जाम क्लियर करने के चक्कर में फॉर्मूलेज शॉर्टकट्स इन्हीं में बेचारा रह गया। There is no there, there is no shortcut to success, आपको पता है ना, अच्छे से काम करने से ही होगा। खैर कोई बात नहीं। तो बेटा ये सब ग्रुप तो हो गया। अब सब ग्रुप से अगला स्टेप नॉर्मल सब ग्रुप एग्जामिन करना है। नॉर्मल सब ग्रुप में सब ग्रुप के साथ साथ नॉर्मेलिटी एग्जामिन होता है, सब ग्रुप तो वो हो गया, सिर्फ नॉर्मेलिटी एग्जामिन करेंगे। लास्ट लेक्चर में भी आपको नॉर्मेलिटी के लिए समझाया गया था जी एन जी इनवर्स वाला कॉन्सेप्ट। आइए जरा करते हैं third part. Is it normal? Diagram देखो, ये S N cross S N है, इसमें बैठा हुआ है डेल, और इस डेल को हमें नॉर्मल एग्जामिन करना है, एग्जामिन करना है। तो बेटा एक एलिमेंट यहाँ से लीजिए, let it be A A, दूसरा एलिमेंट यहाँ से ले लीजिए, let it be P Q ले सकते हैं, अल्फा बीटा ले सकते हैं, जी एन जी इनवर्स करके जो भी होता है आपका। Now clearly if A comma A belongs to del and alpha comma beta belongs to Sn cross Sn, Sn cross Sn, then, then, then what is alpha comma beta A comma A alpha comma beta whole inverse. ये किसी तरह अगर डेल में चला गया तब जाके नॉर्मेलिटी आएगी ना डेल की। देखें जरा आएगा या नहीं आएगा मेरे प्यारे प्यारे बेटा। This is alpha comma beta, this is a comma A, and जैसे पहले आपको बताया था this is alpha inverse comma beta inverse. EDP IDP में सब कुछ कंपोनेंट वाइज होता है। पहला कंपोनेंट पूरा उठा लो, अल्फा ए अल्फा इनवर्स, दूसरा उठाइए बीटा ए बीटा इनवर्स। हाँ जी मेरे प्यारे प्यारे बेटा, बेटा ये डेल में हो जाए ऐसा संभव नहीं लगता। क्यों? डेल में होने के लिए दोनों कोऑर्डिनेट्स बराबर होने चाहिए। क्या ये और ये बराबर है? बिल्कुल भी नहीं। तो ये तो नॉर्मल सब ग्रुप नहीं है, तो थर्ड पार्ट इनकरेक्ट हो गया। अब फोर्थ में उन्होंने थोड़ा सा स्मार्टली प्ले किया, कह रहे हैं कि नहीं नॉर्मल सब ग्रुप बन सकता है अगर एन इवन हो। अरे भाई एस थ्री में, एस फोर में, एस फाइव में कुछ भी ले लीजिए ना, ये तो नहीं होल्ड करेगा, ये कोऑर्डिनेट्स तो इक्वल आने से रहे, तो बेटा ये सब ग्रुप नहीं बनेगा। इससे ज़्यादा क्लैरिटी के साथ क्वेश्चन हो नहीं सकता। ये थ्योरेटिकल अप्रोच वाला क्वेश्चन है, जिस भी बच्चे ने ढंग से पढ़ा, हमारे बच्चे तो करके आए हैं क्योंकि हम तो ये सब कराते ही हैं, कराते आ रहे हैं। बेटा जिस बच्चे ने अच्छे से पढ़ा है, और मैंने लास्ट लेक्चर में भी बोला था, जिस टीचर ने अच्छे से कराया है, शॉर्टकट के चक्कर में अगर नहीं रहे वो, तो ये सक्सेसफुली बच्चे ने कर लिया होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट, पहला प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम नंबर टू, क्लास इक्वेशन का क्वेश्चन पिछली बार भी आया था, लास्ट टाइम भी आया था, इस बार भी आया है। अब भाई ये क्वेश्चन अगेन शॉर्टकट से आपको थोड़ी देर के बाद कराएँगे, पहले लॉन्ग कट से बच्चों के हिसाब से चलते हैं। <clears throat> आइए क्लास इक्वेशन पूछ रहे हैं, which of the following can be a class equation of a group of order ten. देखो बेटा क्लास इक्वेशन कुछ इस तरीके से होता है, ध्यान से देखिएगा। Order of G is equal to order of Z G, अगर आपने पढ़ा है तो, plus summation O G by O N है। नहीं नहीं मैं पूरा वो आपको एनालिसिस नहीं करवा रहा हूँ, बट कुछ तो आना चाहिए ना आपको। आप ऊपर ऊपर से पढ़ के चले जाओगे, वहाँ कुछ कर नहीं पाओगे फिर। Obviously life depends upon modern mathematics. देखिए भाई ये दो तरह से क्लास इक्वेशन लिखा जाता है, एक और टाइप है उसकी ज़रूरत नहीं है, दो तरह से होगा। और ये ऑर्डर ऑफ जेड जी आप सबको पता है, जहाँ क्लास इक्वेशन में वन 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 लिखा है वो जेड जी के एलिमेंट्स प्रेजेंट करें। जैसे इस केस में सेंटर में दस एलिमेंट्स हैं, या सेंटर में तीन एलिमेंट्स हैं, या दो हैं, या एक ही है, you know this very well. और बाकी क्वांटिटीज इधर दिस और दिस। बट अगर आपने क्लास इक्वेशन थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ा होगा तो आप सबको ये पता होना चाहिए क्या कि भाई इधर जो कुछ भी लिखा है फैक्टर, ये ऑर्डर ऑफ जेड जी लीजिए भाई, जेड जी तो सब ग्रुप होता ही है, ये ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करता हुआ होना चाहिए। और ये जो क्वांटिटी है, जो भी नंबर यहाँ लिखा है उसका भी order, order of C A वो भी ऑर्डर ऑफ जेड जी को डिवाइड, ये ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड कर, मतलब यहाँ आप कुछ भी लिख दो वो इस, इसको डिवाइड करता हुआ होना चाहिए। तो with this logic, supreme logic, आइए जरा बेटा ये देखो जरा, ten is equal to one plus one plus one, this simply shows कि ऑर्डर ऑफ सेंटर तीन हो गया। अगर ऑर्डर ऑफ ग्रुप टेन है, ऑर्डर ऑफ सेंटर थ्री है, तो थ्री तो टेन को डिवाइड नहीं करेगा, तो दिस इज नॉट वैलिड, ये गया। इसी लॉजिक के साथ आपका लास्ट ऑप्शन भी चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे चार लिखा हुआ है, यहाँ तीन लिखा है, ना फोर और ना थ्री टेन को डिवाइड कर सकता है, तो ये वाला भी गया। अब चार में से दो ऑप्शन तो चले गए, अब बाकी बचे दो ऑप्शंस। मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने सेकंड और फोर्थ इनकरेक्ट कर दिया, लेकिन जिन्होंने और गहराई में नहीं पढ़ा है वो फर्स्ट और थर्ड में अटके रह गए। क्यों? क्योंकि अब निगेशन कहीं नजर नहीं आ रहा। भाई यहाँ जो कुछ लिखा है वो तो टेन को डिवाइड करेगा ही करेगा, यहाँ भी जो लिखा है वो भी टेन को डिवाइड करेगा, बिकॉज ये भी टोटल टू ही है। अब क्या करें? कुछ नहीं, group of order P Q, वही शॉर्टकट जो मैं बता रहा था, लॉजिक तो आप समझ ही गए होंगे। हाँ जी, group of order P Q where P और क्यू दोनों प्राइम्स हैं, there exist at most two groups of order P Q, you know दस ऑर्डर, दस है टू इंटू फाइव, बेटा दो ही ग्रुप होंगे टेन ऑर्डर के। वो दो ग्रुप्स कौन से हैं? यस, ऑर्डर टेन के दो ग्रुप्स, या तो जेड टेन या डी फाइव। नहीं सर और भी हैं, और भी हैं तो आप बता देना। जेड टेन अबिलियन है, अबिलियन का मतलब जी और जेड जी बराबर है, जब ग्रुप और सेंटर बराबर होगा तो बेटा इस टेन को लिखा जाएगा वन प्लस वन, क्योंकि जो कुछ जी में था वो सबको सबका सब तो जेड टेन में चला ही गया। लो ये वाला तो वैलिड है। अब तीसरे पे आते हैं बेटा, डी फाइव का क्लास इक्वेशन अगर आपने पढ़ा है तो ten can be written as one, इसके सेंटर में एक ही एलिमेंट होता है। डी फोर सबने किया, डी फोर, डी फोर के सेंटर में टू, उससे नेक्स्ट डी फाइव में वन, डी सिक्स में टू, डी सेवन में वन, अकॉर्डिंगली चलता रहेगा। So ten is equal to one plus two plus two plus five, कोई और ऑप्शन भी नहीं था। क्यों सर क्या कह रहे हो आप? अरे भाई यहाँ वन लिखा है, अब यहाँ या तो टू आएगा या फाइव आएगा, करके देख लीजिए जैसे भी करना है आपको, कोई और तो तरीका है नहीं दस कंप्लीट करने का। तो बेटा डी फाइव का ये क्लास इक्वेशन है और जेड टेन का ये क्लास इक्वेशन है, ये तो दोनों में से कुछ भी नहीं है, हटाओ उसको। और कोई दस ऑर्डर का ग्रुप नहीं होता, नहीं होता, सिर्फ यही दोनों होते हैं अप टू आइसोमॉर्फिज्म। बिल्कुल सही सुना आपने, सिर्फ यही दो ग्रुप्स हैं टेन ऑर्डर के। आराम से हो गया, मजा आ गया। नेक्स्ट, ऐसी क्लैरिटी के साथ पढ़ना है तो आइए, हाँ बुला रहे हैं आपको, आइए। हाँ जी, question number three, real analysis wins the race always. Which of the following implies the convergence of sequence xn? ये जिसने भी रियल एनालिसिस पढ़ा है थोड़ा बहुत उसको तो आराम से हो जाएगा। इसमें चौथे ऑप्शन में मैंने, मैंने लिखा अनक्लियर, भाई मेरी जिम्मेदारी है मैं आप तक सही चीज़ पहुंचाऊं। स्टूडेंट्स ने जो बताया है उस हिसाब से ये नहीं क्लियर हो रहा कि यहाँ एक्स एन के था या के एन था या क्या था, नहीं है क्लियर, तो ये लास्ट वाला भी रहने देते हैं। पहले तीन तो एग्जामिन हो ही जाएंगे, पहले तीन पक्का श्योर हैं कि ये थे।
और ये ये थर्ड और फोर्थ ऑप्शन आपस में इंटरचेंज हो रहे थे। ये लास्ट में मैंने इसीलिए लिखा बिकॉज ये क्लियर नहीं था स्टूडेंट से बात करने के बाद भी। आइए जरा, तो पहला, जब जब even even subsequence, even terms का सबसीक्वेंस और ऑड टर्म्स का सबसीक्वेंस कन्वर्ज, नहीं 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 नहीं, जब इवन टर्म्स का सबसीक्वेंस एंड ऑड टर्म्स का सबसीक्वेंस सेम लिमिट पे कन्वर्ज करेगा, आपको पता है, तो सीक्वेंस कन्वर्ज कर सकते, करता ही है। तो बेटा यहाँ जब सेम लिमिट दे दिया उन्होंने तो ये वाला तो ट्रू होगा। अच्छा, अब ये इवन है, इवन वाला सब सीक्वेंस आ गया, ऑड वाला आ गया, यहाँ सिर्फ कन्वर्जेंस दिया हुआ है, सेम लिमिट नहीं दिया हुआ, तो कुछ बच्चे सोचेंगे कि यहाँ नहीं आएगा, नहीं यहाँ भी आ जाएगा। देखो ये मैं अलग से आपको करके बताता हूँ, इसमें इसमें भी आ जाएगा। इवन टर्म्स का सब सीक्वेंस कन्वर्ज कर रहा है, ऑड टर्म्स वाला कर रहा है, और उसके साथ साथ थ्री एन वाला भी कर रहा है। तो ज़रा देखें कैसे आता है, ध्यान से देखिएगा, लॉजिक बड़ा अच्छा है। हाँ जी मेरे बेटा, x two n logic unbeatable है, सही सुना आपने, लॉजिक जो दिया जाएगा वो अनबीटेबल है। देखो बेटा, मान लो इसका लिमिट एल वन है, इसका लिमिट एल टू है और इसका लिमिट एल थ्री है, क्योंकि तीनों कन्वर्जेंट दिए हुए हैं। ये नहीं बोला तीनों सेम लिमिट पे कन्वर्ज कर रहे हैं, बट कन्वर्जेंट है। अच्छा जी, अब आप एग्री करते हैं ना कि अगर आप एल वन एल टू को बराबर दिखा सकें तो तो बल्ले बल्ले, फिर तो इवन टर्म्स का सबसीक्वेंस और ऑड टर्म्स का सबसीक्वेंस सेम लिमिट पे कन्वर्ज कर जाएगा। तो आपका सारा ध्यान एल वन और एल टू की इक्वालिटी पे होना चाहिए। अभी तो नहीं हो रहा है, अभी तो नहीं हो रहा है, बट अब देखना जरा जब इसको ओपन करेंगे। यस स्टूडेंट्स आइए, इसको ओपन किया जा रहा है। मेरे प्यारे प्यारे बेटा, ये पहले वाला क्या है, ये है आपका x two, x four, x six, x eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Some of you must be wondering इतने सारे टर्म्स क्यों लिखी हैं, क्योंकि आपको बताना है, हवा में नहीं गोलियां चलानी, आपको बताना है। साथ आइए। अच्छा, आप एग्री करते हैं जो भी इसका मतलब इसका लिमिट आपका एल वन है, एल वन है, तो इसका कोई भी, इसका भी सब सीक्वेंस अगर मैं उठा लूँ तो उसका लिमिट भी एल वन होना चाहिए। बढ़िया, बहुत बढ़िया। दूसरे पे आइए, जब सेकंड वाला आप ओपन करेंगे you will get x one, x three, x five, seven, nine, eleven, thirteen, fifteen, seventeen, nineteen, twenty one and so on. बढ़िया, जो भी इसका लिमिट है, जैसे एल टू इसका लिमिट है, तो इसका हर सबसीक्वेंस एल टू पे कन्वर्ज करना चाहिए। बढ़िया, जरा लास्ट वाले में तो आओ। हाँ जी, क्या है मेरे बेटा, x three, six, nine, nine, okay, twelve, fifteen, eighteen, twenty one, twenty four and so on. भैया बहुत ध्यान से देखिएगा, क्या मज़ेदार चीज़ आएगी आपके सामने। मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा, जरा एक बात बताइए, इस सीक्वेंस का जो लिमिट है वो आपने एल थ्री माना है। अच्छा, इसी सीक्वेंस में बैठा हुआ है कौन, आप समझ गए, इस सीक्वेंस के अंदर बैठा है x six, x twelve, x eighteen, आगे जाके आपका एक्स ट्वेंटी फोर। अरे अगर ध्यान से नोटिस करोगे तो इवन टर्म्स का सब सीक्वेंस का भी सब सीक्वेंस है भाई। After all x six is here, twelve is here, eighteen is here. आप जरा बताओ, आप लोग मेरे को बताओ, इसका लिमिट एल थ्री है तो इसका भी एल थ्री होना चाहिए, लेकिन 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 ऊपर तो कुछ और ही कहानी चल रही है। इसका लिमिट एल वन है तो ये जो टर्म्स मैंने रेड में मार्क की थी S, S six, x twelve, x eighteen, ये जो सब सीक्वेंस निकल के आएगा उसका लिमिट एल वन होना चाहिए भाई। इसका लिमिट एल थ्री भी है और इसका लिमिट एल वन भी है, लिमिट तो यूनिक होता है। थैंक यू वेरी मच, आप समझ गए। सो, यानी कि एल वन एल थ्री के बराबर आ गए। देख लो भाई, ये अनबीटेबल लॉजिक है, हमने हमेशा ऐसे ही पढ़ा है, ऐसे ही पढ़ा है, आगे भी ऐसे ही पढ़ाएँगे। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट थिंग, अब जरा एल टू को देख लेते हैं। हाँ जी, नीचे आइए। अब ये जो सब सीक्वेंस है आपके पास मेरे प्यारे प्यारे बेटा, इसमें एक्स थ्री है, नाइन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी वन है। अगर ये पूरे सीक्वेंस का लिमिट एल थ्री है तो ये जो और टर्म्स वाले लेंगे थ्री, नाइन, फिफ्टीन, ट्वेंटी वन, बेटा इसका लिमिट भी एल थ्री होना चाहिए, लेकिन ये तो यहाँ भी बैठा हुआ था। ओहो, कमाल हो गया भाई, सच में कमाल हो गया, बात समझ गए आप। Three is here, nine is here, fifteen is here, इसलिए इतनी सारी टर्म्स लिखी थी। तो बेटा इस सेकंड वाले सीक्वेंस का लिमिट एल टू है, तो इसके इस सीक्वेंस के सब सीक्वेंस का यानी x three, x nine, x fifteen का लिमिट भी एल टू होना चाहिए था, लेकिन यहाँ तो एल थ्री बता रहे हैं, तो इसका लिमिट एल थ्री भी है और एल टू भी है, बट लिमिट तो यूनिक होता है। थैंक यू। सो यहाँ से मिल गया आपको L two is equal to L three. अब थोड़ा तालियाँ तो बजा दो, देखो जरा क्या धमाकेदार चीज़ आई है, क्या धमाकेदार चीज़ आई है। फ्रॉम फर्स्ट टू इन दोनों इन्फॉर्मेशन से आप क्या कह सकते हैं, ओहो एल वन तो एल टू के बराबर है, एल वन यानी इवन टर्म्स का सब सीक्वेंस का लिमिट, एल टू यानी और टर्म्स के सब सीक्वेंस का लिमिट, और ये दोनों लिमिट सेम लिमिट आ गई हैं। बहुत बढ़िया हो गई ना बल्ले बल्ले। तो बेटा सेकंड पार्ट भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। थर्ड वाला फॉल्स है, क्यों? एग्जाम्पल देख लीजिए। Choose sequence xn to be root n. हाँ जी, Bartle and Sherbert, Bartle and Sherbert, S K Mapa, real analysis by Vivekanand my book, और सिंगल एंड सिंगल वाला जो रियल एनालिसिस का बुक है, कोई भी रियल एनालिसिस का बुक उठाइए, उसमें ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, दिया हुआ है। तो choose x n to be root n, so so that, so that what is limit n tends to infinity of xn plus 1 minus xn. हाँ जी, this will be limit n goes to infinity of under root में n plus 1 minus root n, इसको रैशनलाइज कर देंगे।
हाँ जी, this turns out to be limit n goes to infinity 1 by root n plus 1 plus under root n। हाँ जी, this is 1 by infinity basically। तो ये तो जीरो पे जा रहा है, ये सीक्वेंस का लिमिट जीरो आ रहा है, लेकिन एक्स एन का लिमिट तो इन्फिनिटी है, यानी कन्वर्जेंट नहीं है। तो बेटा ये थर्ड वाला भी गलत हो गया। ठीक है जी, अब ज़रा लास्ट वाले में आते हैं, मैं थोड़ा सा तो डिस्कस कर लेता हूँ। एग्जैक्टली इधर क्या लिखा था वो नहीं पता, बट जैसा कुछ बच्चे बता रहे थे कि सर यहाँ कुछ ऐसा था कि जैसे हम के को वैल्यू दे रहे थे वैसे ये इवन टर्म्स का सब सीक्वेंस, मतलब x two, x four, x eight, two का power, x sixteen, x thirty two ऐसा आ रहा था, या थ्री का पावर भी कह सकते हैं। तो भाई मैं उसमें मैं भी क्लियर नहीं था तो मैं इसको छोड़ रहा हूँ। अगर ये इवन टर्म्स का मतलब टू की पावर्स बन रही हैं, खाली एक्स टू बन रहा है, एक्स फोर बन रहा है, एक्स एट, एक्स सिक्सटीन, उसके बाद आपका थर्टी टू बन रहा है, तो उस केस में तो आप sequence minus one power n ले लीजिए, उसमें इवन टर्म्स का सीक्वेंस, सब सीक्वेंस और ऑड टर्म्स का सब सीक्वेंस दोनों कन्वर्जेंट है, एंड यू नो अकॉर्डिंगली क्या होगा। ये गल, ये गलत होगा अगर वो चीज़ है तो। बाकी I am not clear with this कि क्या लिखा हुआ था, तो मैं आगे कुछ कमेंट भी नहीं करूँगा, बट जहाँ तक है वहाँ तक क्वेश्चन कंप्लीट करके दे दिया। नेक्स्ट, हाँ जी, आपका फेवरेट कॉम्प्लेक्स एनालिसिस होना भी चाहिए। जिस बच्चे को एग्जाम क्लियर करना है उसको कॉम्प्लेक्स और रियल के साथ साथ कॉम्प्लेक्स और लीनियर अलजेब्रा अच्छे से होना चाहिए। बेटा पूरा सिलेबस करने के बाद कॉम्प्लेक्स एनालिसिस और लीनियर अलजेब्रा ऐसी चीज़ें हैं जिनको स्वीट डिश कह सकते हैं कि कितना ही आप पढ़ लीजिए। चलिए रियल ये लीनियर अलजेब्रा में बहुत सारा टाइम पहले लगा देते हैं, उसको छोड़ो। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस तो सच में लिटरली स्वीट डिश ही है। रीज़न बीइंग कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जो कॉम्प्लेक्स एनालिसिस सबसे शुरू में पढ़ ले, क्योंकि नाम है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस तो obviously it is next to real analysis. तो पहले पूरा रियल एनालिसिस करता ही करता है, भले ही इंटरेस्ट के साथ ना करे। तो रियल एनालिसिस करते करते उसका बहुत सारा टाइम निकल जाता है, तो एंड में लगता है टाइम नहीं है। लेकिन जब कॉम्प्लेक्स पढ़ना शुरू करता है तो मीठी गोली की तरह अंदर और अंदर और अंदर। क्यों? वहाँ इंटीग्रल इतने अच्छे होते हैं कॉम्प्लेक्स में, वहाँ सिंगुलैरिटी के क्वेश्चन इतने शानदार होते हैं कि आराम से निकल आए। तो दो तीन चार पाँच क्वेश्चन तो कहीं जा नहीं रहे कॉम्प्लेक्स के, सब सब बच्चे कर सकते हैं। आप लोगों ने भी कर दिया होगा। इतना मीठा क्वेश्चन आया हुआ है। आइए ज़रा, let f be an entire function, then इसमें से क्या एंटायर है? देख के डर लग डर लग रहा है बच्चों को। F of z bar, f z whole bar, f z bar का बार, एंड यू नो व्हाट। तो ये करने के लिए फंक्शन कैसा होना चाहिए? कुछ एंटायर फंक्शन बता दीजिए। अरे पॉलिनोमियल है, एक्सपोनेंशियल ई पावर जेड है, साइन जेड है, कॉस जेड है। अब साइन जेड कॉस जेड तो छोड़ो, पॉलिनोमियल में तो वास्ट है। अरे ई जेड ले लो भाई, सबसे अच्छा, सबसे अच्छा ई जेड लेके क्वेश्चन कर लेते हैं, बड़े आराम से मजे में हो जाएगा। हाँ जी, लेट मी चूज, बहुत ध्यान से देखिएगा, अभी सब कराएंगे। Choose f z, f z to be E z.
अब भाई ये तो एंटायर है, जरा देखें पहला पार्ट, ध्यान दीजिएगा। What is f of z bar मेरे बेटा? दिस इज ई ऑफ, इसका ये बार हो जाएगा, यानी एक्स माइनस आयोटा वाई। तो अगर आप ई पावर एक्स को अलग करेंगे तो e power minus iota y को आप लिख सकते हैं cos y minus iota sine y. कोई बड़ी चीज़ नहीं है कि आप ना कर सके, आप आराम से कर सकते हैं। हाँ जी, इसको u बुला दीजिए, उसको v बुला दीजिए और ज़रा ध्यान से देखिए। What is u x, what is u x मेरे बेटा? Same. What is v y? हाँ, कॉशी रीमान, कॉशी रीमान वही आपका सहारा। That is minus e power x. जब इसमें y का करेंगे आप डेरिवेटिव y का तो कॉस बन जाएगा। अब ये बताइए ज़रा, ये दोनों आपको कहाँ से बराबर दिख रहे हैं? इन जनरल ये तो इक्वल आएंगे नहीं, तो these two are not equal. अगर you x we किसी एक आध पॉइंट पे, अगर कुछ पॉइंट्स पे फाइनाइटली मेनी पॉइंट्स पे इक्वल आ भी गया तो पूरे कॉम्प्लेक्स प्लेन में तो इक्वल नहीं है। मैं जस्ट वैसे इन जनरल कह रहा हूँ बेटा, सब जगह इक्वल होने चाहिए ना, नहीं है। सो बिकॉज you x और वी वाई इक्वल नहीं है तो कॉशी रीमान नॉट सेटिस्फाइड, तो इसका एंटायरनेस तो गया, भगवान को प्यारा हो गया। अब आते हैं सेकंड वाले पे। सेकंड, सेकंड एफ जेड का होल बार, यानी पहले लिखो ई पावर जेड फिर बार लगाओ, लिख दिया जी e power x plus iota y, फिर बार लगेगा, लगाएंगे अभी लगाते हैं। तो this is bar of e power x अलग से cos y plus iota sine y. अरे मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा, क्या ये ऐसे ही नहीं बन जाएगा? हाँ जी सर बन जाएगा, बन जाएगा तो ये तो आपके सामने लिखा हुआ है, देखिए सेम ही तो है। तो this is same as previous part, इसको यू मानो इसको वी मानो, तो यहाँ भी कॉशी रीमान सेटिस्फाई नहीं होगा, इसका एंटायरनेस भी भगवान के पास चला गया। भाई जो भगवान के पास चला गया उसको भगवान के पास रहने दीजिए, leave the dead to dead, सुना ही होगा आपने। हम्म। अब आते हैं थर्ड पार्ट पे और फोर्थ पार्ट पे। बेटा थर्ड पार्ट करने से पहले, हाँ जगह नहीं है हमारे पास, तो ज़रा फोर्थ पार्ट की तरफ नज़र तो दौड़ाओ। अरे भाई f z bar, f z whole bar, यानी ये फर्स्ट और सेकंड का सम, फर्स्ट ये एक्सप्रेशन है, सेकंड भी सेम ही है, तो बेटा जब इन दोनों का सम करेंगे तो है ना, यू नो मज़ेदार चीज़ है, मैंने तो पहले ही बोला था आपको। आइए ज़रा, व्हाट विल बी, वो आपकी हेल्प कर रहे हैं, आप टाइम खराब कर रहे हैं। एंड ये पूरा कितना आएगा उसका और इसका सम, यानी ट्वाइस, तो this will be two times E x cos y minus iota two times e x sine y. अगर आप में थोड़ी सी भी अक्ल है जो कि है, तो बेटा इसको अगर आप u प्लस आई वी लिख देंगे तो यहाँ भी कॉशी रीमान सेटिस्फाई नहीं होगा, टू ही तो आया है, बाकी तो सब सेम ही है, तो यहाँ भी कॉशी रीमान सेटिस्फाई नहीं हो रहा। तो अपने दिल से पूछ ही लिया होगा आपने, बेटा पहला गया, दूसरा गया और चौथा भी गया, अब किसी ना किसी को तो इंटायर होना ही है, तो वो थर्ड वाला हो जाएगा, बिकॉज थर्ड वाले में मैं अभी ये सारा रब करके आपको करके बता देता हूँ कि इसमें होगा क्या। Let me tell you, question बहुत अच्छा था यार, सच में नाइस क्वेश्चन। देखो मतलब ऐसी चीज़ें आई एग्जाम में तो मज़ा नहीं आ जाए। सी यहाँ देख लीजिए, yes, f of z bar जो आप लोगों ने लिखा था, ये एफ जेड बार आपके सामने लिखा हुआ है, तो this will be minus iota. तो जब आप इसका भी बार लगाओगे, बार का बार, तो बेटा ये प्लस हो जाएगा, बहुत बढ़िया। अगर ये प्लस हो गया तो ये क्या बन गया मेरे बेटा, अरे भाई ये तो बन गया e power x along with cos y plus iota sin y. This will be e power x into e power iota y, so this is e power z. ओहो ये तो एंटायर है, थैंक यू वेरी मच। आ गया ना मज़ा। देखो मैक्सिमम बच्चों ने कर लिया था ये क्वेश्चन, कर लिया था, आराम से हो जाएगा। वह बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नाइस क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन छोड़ना नहीं चाहिए और ईश्वर करे ऐसे क्वेश्चन बच्चों के लिए आते ही रहें, आते ही रहें और आते ही रहें। नेक्स्ट थिंग, यस, हर बार आपके लिए लेके आते हैं, इस बार भी लाए हैं। हाँ जी, अब question from uniform convergence. Uniform convergence set pattern पे क्वेश्चन दे देता है, सेट पैटर्न है, जिस भी बच्चे ने थोड़ा बहुत भी पढ़ा है अपने आप कर लेगा क्वेश्चन। देखिए यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस में क्या करना होता है बेटा, एक सीक्वेंस दिया होता है एफ एन, कोई इंटरवल होता है आपका ए बी ओपन क्लोज जो भी है, उसके बाद आपको सबसे पहले इसका लिमिट निकालना होता है, limit of f n x, point wise limit. तो जो भी आंसर आएगा उसको एफ एक्स डिफाइन कर दीजिए और बोलिए कि f n converges to f point wise, बोले मतलब लिमिट निकाल के ऐसा हो जाता है, पॉइंट वाइज तो आ गया जी। उसके बाद number two M N, M N define करते हैं आप, क्या नॉर्म भी बोला जाता है अगर आपने नॉर्म पढ़ा है तो, या फिर इसी को बोला जाता है supremum of mod f n x minus f x, M n. हाँ जी मेरे बेटा, नंबर थ्री, अगर एम एन का लिमिट ज़ीरो है, है ना, तो this implies f n f पे कन्वर्ज करेगा। वो तो पहले भी कर रहा था बेटा, पहले पॉइंट वाइज कर रहा था, अब यूनिफॉर्मली करेगा। ये सबने पढ़ा हुआ है, सेट पैटर्न। और अगर ये नॉन ज़ीरो है तो यहाँ आप बोलेंगे कन्वर्जेंस इज नॉन यूनिफॉर्म।
कन्वर्जेंस यूनिफॉर्म नहीं है। सेट पैटर्न आराम से चारों पार्ट्स बड़े आराम से बड़ा मजे में हो जाएंगे। देखिए क्या मज़ेदार क्वेश्चन है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, देखिए आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा, जिस तरह के क्वेश्चन, नहीं मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा भाई, जिस तरह का क्वेश्चन हम क्लास में डिस्कस कर रहे हैं, मैं कर रहा हूँ, मैंने लास्ट टाइम भी किया था बेटा, वो students I don't know questions जो उठाएंगे ना वो maximum students differential equations, numerical analysis, देखिए मैं उन, उन सब्जेक्ट्स को डिग्रेड नहीं कर रहा हूँ, बट स्टिल भाई थोड़ी चीज़ तो देखो, इतना आसान क्वेश्चन है आप कर नहीं पा रहे हैं। सेट पैटर्न ग्रुप थ्योरी का इतना आसान क्वेश्चन कि किसी बच्चे ने इन, कम इंटरेस्ट के साथ भी चीज़ें ग्रुप थ्योरी में पढ़े होंगे वो भी कर लेगा। कॉम्प्लेक्स का क्वेश्चन देखा था अभी, फिर इतना आसान क्वेश्चन है, आराम से हो जाना चाहिए। आइए ज़रा, जब इधर उधर नहीं घुमा रहे हैं आपको, सेट पैटर्न पे क्वेश्चन दे रहे हैं, आपसे क्वेश्चन नहीं हो रहे, तो आप ही की गलती है ना। पहले वाले पे आइए। हाँ जी मेरे बेटा, मैं पहला पार्ट कर रहा हूँ, limit n goes to infinity f n, that is limit n goes to infinity x power n. हम सबको पता है अगर कोई ए जीरो से वन के बीच में लाई करेगा तो limit of that a power n कितना आता है मेरे बेटा, जीरो। तो ये भी तो जीरो आएगा। कैसे आ गया सर? वो कह ही रहा है ना इंटरवल जीरो वन है भाई, क्या टेंशन ले रहे हैं? तो एक्स जीरो वन के बीच में इसको अगर आप एफ एक्स बुला दें, मैं तो पूरा करके दिखाऊंगा। Therefore sequence fn converges to f uniformly, sorry uh, point wise, uniform तो एग्जामिन करना है पॉइंट वाइज, लेकिन हमारा और उसका पेट पॉइंट वाइज से तो भरेगा नहीं, यूनिफॉर्म चाहिए। तो उसके बाद अगला स्टेप, अगले स्टेप में मैंने आपको बोला था एम एन डिफाइन करने के लिए मेरे बेटा, M n is norm f n minus f zero है, एफ जीरो है, तो this will be supremum of f n x minus zero, that will be simply supremum of x power n, where x vary कर रहा है जीरो वन पे। आप चाहें तो x power one, x power two, x power three, यानी y is equal to x, y is equal to x square, y is equal to x cube, y is equal to x four का ग्राफ बना के भी कर सकते हैं। क्या करना है भाई, इंटरवल जीरो वन पे सुप्रीमम वन आएगा x का, x square, you know x square का सुप्रीमम वन आएगा, एक्स क्यूब का सुप्रीमम भी वन आएगा, वन ही आएगा, हर बार वन ही आएगा भाई, वन आएगा वन, डोंट वरी। तो दिस इज वन। बेटा अगर एम एन का वैल्यू वन है तो लिमिट एम एन तो जीरो आने से रहा, यानी कि इस केस में तो एफ एन यूनिफॉर्मली कन्वर्ज नहीं करेगा, तो पहला पार्ट तो गलत हो गया। अब इसी तरीके से आप सेकंड थर्ड फोर्थ कर सकते। नहीं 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 नहीं, I am not leaving भैया, हमें छोड़ना हमारा काम नहीं, हम ढंग से कराते हैं। तो मैं इसी पैटर्न पे आपको थर्ड पार्ट करके दिखा देता हूँ। थर्ड, चलिए सेकंड कर लेते हैं, शिकायत क्या नहीं, उसी पैटर्न पे तो है। आओ ज़रा सेकंड पार्ट करते हैं।
ध्यान से देखिएगा बेटा, ये अगर फोटो वगैरह लेना हो तो आप ले सकते हो। हम करने जा रहे हैं second part. Okay, second part में ये है आपका x power n divided by log में वन प्लस एन। बेटा अगर आपने नोटिस किया है तो एन गोज टू इन्फिनिटी, ये ऊपर वाला अभी अभी करके भी बताया था मैंने, फिर से देख लो जो न्यूमरेटर में लिखा है, देखिए ये इस तरीके से हो गया। बच्चों की तरह लिमिट तो निकाल ही सकते हैं। इसका इंडिविजुअल का लिमिट ज़ीरो और वन बाय इन्फिनिटी का लिमिट ज़ीरो, बहुत बढ़िया, समझ गए। तो इसका लिमिट भी ज़ीरो आएगा, डोंट वरी बेटा, इसका लिमिट ज़ीरो है, ज़ीरो को आप एफ एक्स मान लीजिए। उसके बाद यहाँ तक आते आते ये बन गया supremum of x power n divided by log one plus n. अगर आपने यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस कभी भी ठीक से किया है, पहले वाले स्टेप में एन वेरी करता है, दूसरे स्टेप में एक्स वेरी करता है, supremum as x belongs to जो भी गिवन इंटरवल है, गिवन पोर्शन। बेटा अगर एक्स वेरी कर रहा है तो राइट नाउ एन कांस्टेंट की तरह काम करेगा, इसको बाहर लेके आइए। Is it same as this? नहीं नहीं, बच्चों की तरह यार, काहे काहे चिंता कर रहे हो, अभी तो कांस्टेंट है ना। जब एक्स वेरी कर रहा है आपको एक्स को देखना है, इसका सुप्रीमम तो अभी भी निकाला था, वन आएगा और वो एज इट इज रहेगा, इंटैक्ट रहेगा। Thank you very much. So this quantity will become one over log one plus n. This fine, this perfect, बहुत अच्छा है। सो देयरफॉर हाँ जी, that is one by infinity, that is zero. बहुत बढ़िया। अगर एम एन का लिमिट जीरो आया है तो कन्वर्जेंस कैसा है मेरे बेटा? यूनिफॉर्म। लो जी, ये आपका हमने सेकंड पार्ट कर दिया। अब इसी तरह थर्ड पार्ट करा देते हैं, कराना तो है, देख लो। पार्ट नंबर थ्री, हाँ जी, थर्ड पार्ट में एफ एन एक्स है आपका बेटा x n divide by one plus x n. हाँ जी, as n goes to infinity x n goes to zero, तो this will be zero divide by one plus zero, that is zero. बहुत बढ़िया। तो लगातार तीसरे पार्ट में एफ एक्स जीरो आया, तो बेटा ये बन गया आपका supremum x power n divide by one plus x n. Mod इसलिए नहीं है क्योंकि एवरीथिंग इज नॉन नेगेटिव। हाँ जी, एक्स वेरी कर रहा है, एक्स वेरी कर रहा है मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा, एक्सपीरियंस सेज इट ऑल। यहाँ वहाँ चमक दमक में मत फंसिए, एक्सपीरियंस देखिए कितनी आराम से आपको करा दिया जाएगा आपको। ये फंक्शन को ऐसे करके लिख दिया बेटा, इसको मान लीजिए supremum of phi x, phi x है। अब इसका सुप्रीमम कैसे निकालेंगे सर? अरे हम निकलवाएंगे भाई। देखो x वेरी कर रहा है ओपन इंटरवल 0 1 में, ठीक है जी, तो x की वैल्यू 0 1 के बीच में लाई करेंगे। बेसिकली x इंक्रीज करेगा तो xn में इंक्रीज करेगा, so this implies x power 2 3 4 increase करेगा, पक्का इंक्रीज करेगा। अगर ये इंक्रीज करेगा तो 1 बाई एक्स एन क्या करेगा मेरे बेटा, वो भी इंक्रीज करेगा। अगर ये इंक्रीज करेगा तो 1 प्लस 1 बाई एक्स एन क्या करेगा मेरे बेटा, वो भी इंक्रीज करेगा। कांस्टेंट ऐड तो किए हैं, इसका पूरे का रेसिप्रोकल, दिस मेक्स सेंस। नहीं सर हम डेरिवेटिव से काम चलाएंगे, चलाओ ना, कौन मना कर रहा है आपको? I am sorry, wait wait, x increase कर रहा है, एक्स एन इंक्रीज कर रहा है तो 1 बाई एक्स एन डिक्रीज करेगा, रेसिप्रोकल हो गया ना, डिक्रीज करेगा, ये भी डिक्रीज करेगा। कांस्टेंट अगर किसी इंक्रीजिंग फंक्शन में कांस्टेंट ऐड करेंगे तो वैसे ही इंक्रीज करेगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो भी इंक्रीज ही करेगा। कांस्टेंट के ऐड सब्ट्रैक्ट करने से मोनोटोनिसिटी में कोई फर्क नहीं आता। हाँ जी, ये डिक्रीजिंग है तो इसका पूरे का रेसिप्रोकल कैसे हो जाएगा बेटा? अच्छा, तो ये जो फाई है ये इंक्रीजिंग है, अगर कोई फंक्शन इंक्रीजिंग है तो सुप्रीमम इन्फीमम आराम से निकाल सकते हो आप। ये जीरो है, ये वन है, ये फंक्शन यहाँ इंक्रीजिंग, सुप्रीमम लास्ट पॉइंट पे होगा। बच्चा कह सकता है कि सर इंटरवल तो क्लोज्ड है, सॉरी ओपन है, क्लोज तो है नहीं, तो क्लोज नहीं है तो वन तो टच होगा। अरे वन नहीं टच हो रहा है लेकिन सुप्रीमम तो उधर ही जा रहा है ना, लिमिट ले लो भाई, लिमिट ले लो। तो सुप्रीमम फाई आप फाई वन नहीं लिख सकते, मान गया, ये नहीं लिख सकते, ये तो लिख सकते हैं। जस्ट वेट, बोलिए बोलिए, हाँ अब बोला नहीं जा रहा है। Limit x tends to one phi जो भी होगा वही सुप्रीमम है, that's it, question over, question over my dear, question over. आइए, this is same as limit x tends to 1 phi x. हाँ जी, इस एक्सप्रेशन का क्या होगा as x tends to you know 1 over 1 plus 1 2, that means 1 by 2, और ये तो कभी भी जीरो नहीं होगा। That is limit n goes to infinity mn is never zero. That is sequence fn f पे कन्वर्ज नहीं करेगा यूनिफॉर्मली। तो थर्ड पार्ट भी है, इसको क्लैरिटी कहते हैं भाई, दिस इज क्लैरिटी। अब आते हैं फोर्थ पार्ट पे। जब इतना करा दिया आपको तो चौथा भी करा ही देते हैं। I hope you are ready, take your time, take your time, सब आराम से हो जाएगा भाई, और हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है आराम से, कोई हाय तौबा नहीं है। आइए ज़रा करें।
आओ बच्चे, अब हम कर रहे हैं fourth part, part number four, fourth part. हाँ जी, फोर्थ पार्ट में x n divided by, okay, तो this is limit n goes to infinity x n divided by one plus n x n. अब ये क्या बला है, देखो बेटा, अगर आप इसको ऐसे लिख पाए, लिख ही दोगे आप, लिख ही सकते हैं। तो as n goes to infinity ये one by zero that is infinity, और वो भी इन्फिनिटी, तो वन बाई इन्फिनिटी ज़ीरो। बहुत बढ़िया, लगातार चौथे पार्ट में ये तो ज़ीरो ही आ गया जी। तो यहाँ आपका, आपको सहूलियत हो गई। This will be supremum of x n divided by one plus n times x n. और जैसे पहले लिखवाया था बिल्कुल वैसे ही आप लिख सकते हैं। आप एग्री करेंगे कि हाँ जी सर ऐसे ही हो जाएगा। मैं करके दिखा देता हूँ आपको ये वाला, इसको अगर आप फाइव मान रहे हो तो हम्म, आओ ज़रा, एक्स ज़ीरो वन में है तो एक्स इंक्रीज़ करेगा, एक्स पावर एन इंक्रीज़ करेगा, one by x power n decrease करेगा। इसमें टू ऐड कर दीजिए, थ्री ऐड कर दीजिए, एन ऐड कर दीजिए। आप कहेंगे सर एन तो वेरी कर रहा है, दैट्स फाइन, बट ये वाले स्टेप में एक्स वेरी कर रहा होता है, तो n is just like a constant. तो बेटा अगर मैं यहाँ एन ऐड कर दूँ एन, तो भी वो डिक्रीज ही करेगा। तो वन प्लस, आप समझ गए मेरी बात, यानी जो फाइव फंक्शन है वो इंक्रीजिंग है। तो बेटा ये पहले की तरह आ जाएगा, limit x tends to one phi x. अब आप अपने दिल से पूछिए ज़रा, as x tends to one इस एक्सप्रेशन में डालेंगे तो क्या आएगा, one divided by one plus n. Thank you very much. One divided by one plus n. ओहो, तो कमाल ही हो गया। ऐसे ही कमाल होगा अगर आप हमारे साथ रहोगे तो। यहाँ वहाँ झटके खाने की ज़रूरत नहीं है, इधर आ जाइए। That is sequence F n converges to f uniformly. Can you believe this? 4.75 marks आपकी पॉकेट में कितनी आराम से आ सकते हैं। आप रेजिस्ट करते हैं नहीं तो सक्सेस आपके दरवाजे पे खड़ी है। देख लो भाई कितनी आराम से क्वेश्चन करा दिया गया है। तो आई होप ये डिस्कशन आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, लगना भी चाहिए। चलिए जल्दी मिलते हैं इसके थर्ड पार्ट में। Thank you, thank you.